हाय गाइस, मैं हूं आमरीन। amreenkaashiyana में सबका स्वागत है। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं सब ठीक होंगे। मैं भी एकदम ठीक हूं। आज मैं बनाने जा रही हूँ mixed vegcutlet, जो कि बहुत ज़्यादा यमी बनाता है एंड बहुत ज़्यादा मज़े का बनाता, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी भी बनाता। आप इसको मानसून में ज़रूर बना के एंजॉय कर सकते हैं। चलिए चलते हैं, बनाते हैं इसको। मैंने पैन लिया, उसमें 2 चम्मच तेल गरम करने के लिए रख दिया और उसमें एक डाला। जब तेल अच्छे से गर्म हो गया ना, तो मैंने डाला एक चौथाई चम्मच ज़ीरा। जीरा जब चटकने लगा तब मैंने डाला एक चौथाई कप मैंने इसमें प्याज डाली है, जिसको मैंने बहुत महीन महीन चॉप कर रखा है। आप इसे चॉपर में भी चॉप कर सकते हैं। इसको अच्छे से हाई फ्लेम पे मैंने इसको थोड़ा सा भूंजा। उसके बाद मैंने डाला आधा कप मटर, एक चौथाई कप चॉप करा हुआ कैरेट, जिसको मैंने बहुत बारीक बारीक चॉप किया है। आप चॉपर में भी कट कर सकते हैं। एक चौथाई कप बीटरूट और एक चौथाई कप शिमला मिर्च। बस इसको हल्का सा भूजेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, गलाना नहीं है, बस सब्ज़ी की कच्ची कच्चापन हल्का सा ख़त्म करना है। फिर उसके बाद मैंने डाला तीन चौथाई चम्मच नमक और एक चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्ची का पाउडर, आधा चम्मच चाट मसाला। मैंने नमक और लाल मिर्ची बाद में भी ऐड करी थी, इसलिए मैंने यहीं पे इकट्ठा बता दी है। पहले मैंने थोड़ा डाला था, फिर लास्ट में मैंने थोड़ा सा डाला था और मैंने यहीं पे बता दिया कि मैंने इतना ही डाला था इसमें। और अच्छे से इसको भूंजेंगे थोड़ी देर तक के लिए, हाई फ्लेम पे भूंजना है। और उसके बाद मैंने छः मीडियम साइज़ के बॉईल करे हुए आलू, उसको मैंने ऐसे घिस लिया है और आलू से बहुत अच्छी बाइंडिंग आ जाती है। फिर सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। सारे आलू को मैंने मैंने ऐसे घिस लिया है। फिर सब सारी सब्जियों में आलू को अच्छे से मिक्स करेंगे। ये थोड़ा गीला हो रहा था आलू, क्योंकि कुछ आलू होते हैं ना वो थोड़े गीले वाले होते हैं, वैसे ही वाला आलू था और थोड़ा सा गीला हो रहा था हमारा बैटर। तब मैंने इसमें डाला कॉर्नफ्लोर, दो बड़े चम्मच मैंने कॉर्नफ्लोर डाला है और एक तिहाई कप मैंने इसमें ब्रेड क्रम्स डाले हैं। इतने में ये बहुत अच्छे बाइंड होने लगा था, तो फिर मैंने बस इतने ही डाला था। सबको अच्छे से मिक्स किया। मिक्स करने के बाद मैंने ऐसे cutlet का शेप दिया। आप कोई भी इसमें शेप दे सकते हो, आप इसे सिर्फ गोला भी बना सकते हो या आप कोई भी शेप में इसको बना सकते हो, हार्ट शेप में बना सकते हो। मैंने बस ऐसे ही cutlet का शेप दिया और बस सारे कटलेट्स मैंने ऐसे ही बना लिए। फिर इसके बाद मैंने सिवई में ऐसे थोड़ा सा cutlet को कोट करा और उसके बाद मैंने इसको मैदे में डिप किया था, क्योंकि पहले से भी थोड़ा सा गीला था और इससे बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो गया था। मैंने डबल कोट सेवई का करा था, इससे बहुत ज़्यादा क्रिस्पी था और इसको हाई फ्लेम पे मैंने फ्राई करा था। सारे कटलेट्स ऐसे ही मैंने बना लिए हैं। अब तेल गर्म होने के लिए पहले से मैंने साइड पे रख दिया था। फिर उसके बाद मैंने इस इसको एक घंटा फ्रिज में रखा है, उसके बाद फ्राई करना है, नहीं तो अगर आप डायरेक्ट करेंगे ना तो वो सारी सेवइयाँ खुल निकलने लगेंगी तेल में।
मैंने इसको एक घंटा फ्राई फ्रिज में रख के और फिर उसके बाद फ्राई किया था। देखिए कितने अच्छे से फ्राई हो रहा है। हाई फ्लेम पे मैंने फ्राई किया था क्योंकि अंदर से तो पूरा पका हुआ है, बस ऊपर से क्रिस्पी करना है इसको। लगातार चलाते हुए पका फ्राई करना है, नहीं तो ये ना जलने लग रहा था क्योंकि हाई फ्लेम था ना इसलिए। देखिए cutlets हमारा रेडी होने लगा है। मैं इसको सारे को प्लेट में निकाल के बस सर्व कर लूँगी। मैंने cutlet सर्व कर लिया है। आप लोग लाजमी ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर ज़रूर बताइएगा। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ ज़रूर ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।